हेलो दोस्तों, विजुअल आर्ट्स विथ विनी में आपका स्वागत है। उम्मीद है बिल्कुल तैयारी में जुट गए होंगे क्योंकि फिफ्थ ऑफ नवंबर को एनटीए ने डेट रिलीज़ कर दी है एग्ज़ाम्स की एंड फिफ्थ ऑफ नवंबर को आपकी एग्ज़ाम मॉर्निंग शिफ्ट में रहेगी। होप सो वो एग्ज़ाम अच्छी हो आप लोगों के लिए और बिल्कुल अभी बहुत टाइम है, अच्छा है कि हमारी एग्ज़ाम एट लास्ट ही है, तो अभी भी टाइम है, तो आप लोग बिल्कुल अगर पढ़ रहे हैं तो अपनी तैयारी कंटिन्यू रखें, मत सोचें एग्ज़ाम आगे बढ़ेगी नहीं होएगी क्या होगा, जो भी होगा आपकी प्रिपरेशन कभी वेस्ट नहीं जाएगी। तो हम लोग वेस्टर्न आर्ट की टाइमलाइन कर रहे हैं, आप सब जानते हैं, और रोम का हम लोग फर्स्ट पार्ट कर चुके हैं और आज मैं आपके लिए दूसरा भाग लेके आऊँगी। उसमें हम रोम की वास्तुकला के बारे में डिस्कस करेंगे, जैसे कि हमने यूनान की वास्तुकला के बारे में किया था। तो दोस्तों अगर पहली बार आप ये वीडियो देख रहे हैं तो वेलकम है आपका मेरे चैनल पे और आ, जल्दी से बेल आइकन प्रेस कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। बिल्कुल, और पहली बार अगर आप लोग अभी जुड़े हैं तो एक चीज़ और बता दूं कि ये फर्स्ट, इसका फर्स्ट पार्ट आप ज़रूर देखें और उसके बाद ही सेकंड पे आएंगे तो हमको ज़्यादा मज़ा आएगा। हम लोग देखिए ये सब पढ़ चुके हैं, एट्रस्कन की सिविलाइजेशन और Roman civilization का इंट्रोडक्शन मैं बता चुकी हूँ और आज हम लोग वास्तुकला जो कि हमने यूनान में जिस तरह से पढ़ी थी वो ही हम रोमन के कला में पढ़ेंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए वास्तुकला में देखते हैं क्या है। कला की दुनिया के लिए महत्वपूर्ण रोमन उपहार वास्तुकला और इंजीनियरिंग का ज्ञान है। ठीक है, अ, मतलब ऐसा लगे कला की जगत में उनका मोस्टली इम्पोर्टेंट काम क्या था, उन्हें अपना जो वास्तुकला एक आर्किटेक्चर वर्क दिया और इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग के यूज़ से कैसे काम किया वो भी उन्हें एक उपहार हमको कला जगत को दिया है। एक वस्तु विशेष की विशिष्टता और विविधता है और दूसरा अंतराल बनाने के लिए डिज़ाइन किए गए दूसरे मेहबार, मेहराब, बढ़ते मेहराब या गुंबद का कलात्मक उपयोग। ठीक है, आप समझ लें, जो एक तो क्या है कि मीन्स जो वास्तु है, मीन्स जो आर्किटेक्चर है, उसका जो डेवलपमेंट, उसकी जो बढ़ा विविधता हो रही थी उसके बारे में उसको वो चीज़ें दे रहा है हमको। और दूसरा क्या है कि हमको स्टेज डिवीज़न, स्टे सॉरी स्पेस को अंतराल जिसे कहते हैं उसको कैसे डिज़ाइन करना है, कैसे हमको जो मेहराब होती हैं, आर्क्स होती हैं, उनको कैसे डिज़ाइन करना है। देखिए हमने यूनान में जिस तरह से पिलर्स देखे, कॉलम्स देखे, एंटीब्लेचर्स देखे, ये सब देखा, उसी प्रकार से रोमन वास्तुकला की भी कुछ अपनी पहचान है। देखिए मैं यही बताती आई हूँ कि हर समय जो कोई टाइम पीरियड हम पढ़ रहे हैं, हम इसीलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि कुछ ना कुछ नया आया होगा। ऑब्वियसली अगर वैसा ही चल रहा होगा तो हमको पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी अलग-अलग टाइम का, लेकिन हम क्यों पढ़ते हैं क्योंकि कुछ ना कुछ अब चेंजेस आता है। तो हमें हर टॉपिक में, हर चैप्टर में यही देखना है कि क्या चेंजेस आया। तो अब रोम जो कला है, roman art हम पढ़ रहे हैं, तो उसमें जो वास्तुकला है उसमें मेहराब अलग तरीके की बनी हुई दिखी है, जिसको आर्क्स कहते हैं, सर्कुलर है, अलग टाइप्स की हम आगे देखेंगे। तो उनने उसको दोस्तों देखिए आसान नहीं है, दिखती बहुत आसान है, एक पेंसिल लेके स्केच करना इट्स वेरी इजी, लेकिन जब उसको हम बनाते हैं तो उसके पीछे बहुत सारी टेक्निकल चीज़ें लगती है, इंजीनियरिंग जिसमें हम बोलते हैं वो चीज़ें यूज़ में आती है, वो पूरा नाप तोल के, तो वो सब चीज़ें इसलिए कहा गया है कि इंजीनियरिंग के फील्ड में भी उसने अपनी एक अलग पहचान यहाँ पर बनाई है। ठीक है, तो आगे हम वो तो देखेंगे। अब देखते हैं, जब अगस्तस, ऑगस्टस पहला रोमन साम्राज्य सिंहासन पर आया, ऑगस्टस राजा थे वहाँ के, पहला मैं आपको ग्रीक के एंड में भी बता चुकी हूँ और रोमन के स्टार्टिंग में जो इससे पहले वाले भाग में भी ये बता चुकी हूँ। तो संरचनाओं के निर्माण में ताकत और प्रोत्साहन मिला, मीन्स जब वो आए तो एक और उनको अप्रिसिएशन, वो बहुत आर्ट लवर थे, तो उसमें उनने उनको उनके सिंहासन उनके साम्राज्य में आपको प्रोत्साहन मिला इन कामों को। निर्माण के लिए आवश्यक संसाधन वहाँ प्रचुर मात्रा से पाए गए। ठीक है, सफ़ेद संगमरमर ईंट बनाने के लिए आवश्यक उच्च गुणवत्ता वाली मिट्टी भी आसपास पाई गई। ठीक है, सफ़ेद संगमरमर यूनान में भी पाया गया था, आपको पता है, वो चीज़ें यहाँ पे भी इनको मिली गई। उन्होंने पत्थर की खदानों को बांधने के लिए पिघले लावा जैसी घुलनशील सामग्री के अलावा शुद्ध रेतीली मिट्टी के मिश्रण का इस्तेमाल किया। अब आप बोलेंगे ये पत्थर की खदानों को क्यों बांधते हैं, क्यों बांधते हैं? क्योंकि वही उसको जब हम किसी चीज़ को हम डेवलप कर रहे हैं, हम कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, तो उसको कैसे बांधे, है ना, जिस तरह से कैसे उसको कंस्ट्रक्ट करें, कैसे उसको एक वॉल के फॉर्म में, मतलब किसी भी चीज़ के फॉर्म में दे, तो उसके लिए इनको जो ये चीज़ों की ज़रूरत है, तो उनने पिघले लावा जैसी घुलनशील घुलनशील सामग्री के अलावा शुद्ध रेतीली मिट्टी का भी जो एक मिक्सचर है उसका यूज़ किया। हम भी देखते हैं, देखो आम जनों में घरों में ईंटों के साथ साथ रेती, उससे जो पूरा मटेरियल बनाते हैं और उससे कंस्ट्रक्शन करते हैं, तो वो चीज़ें यहाँ पे इन लोगों ने भी स्टार्ट करी। ठीक है, आगे देखते हैं। रोमन वास्तुशिल्प विशेषज्ञों ने ग्रीक डोरिक, आयोनिक और कॉरिंथिनियन आदेशों आ, मतलब आदेशों मतलब ऑर्डर को ग्रहण किया और टस्कन और कंपोजिट, देखिए डोरिक, आयोनिक, कॉरिंथिनियन हम क्लियर कर चुके हैं, और टस्कन और कंपोजिट ये दो अब ऑर्डर हैं जो नए आए हैं, जो रोमन में आए। रोमन में ये चलता था, ठीक है, टस्कन, कंपोजिट और है ना, तो क्या होता है देखते हैं, नामक दो नई स्थापत्य शैली विकसित की। टस्कन को डोरिक आदेश के एक हिस्से को बदलकर विकसित किया जा रहा है। क्या इस हिस्से को बदला, मतलब जो डोरिक था, डोरिक सिंपलेस्ट आपको फॉर्म पता है, अगर आपने पुरानी वीडियो देखी है तो आपके दिमाग के मतलब आप आंखों के सामने आ गया होगा कि डोरिक कैसा डिज़ाइन था, ठीक है। तो उसको कैसे चेंज करके टस्कन में किया देखते हैं। यहाँ स्तंभ में, स्तंभ पर डिज़ाइन किए गए किसी भी उत्कीर्ण रोल के बिना एक नींव संरचना है। कैसे, देखिए मैंने आपको बताया था जो अपना डोरिक वाला वो चीज़ होता है, ये वाला ये पिलर है, तो यहाँ पे उनको मैंने बोला था कि ऐसे ऐसे ये रोल्स बनाए हैं उनने डोरिक पे, ठीक है, ऐसा अलग अलग रोल्स आके और वो ऐसे रोल्स दिखते हैं यहाँ पे। तो टस्कन में ऐसा नहीं था, टस्कन पूरा प्लेन था, ठीक है। कैपिटल, जो ऊपर का कैपिटल रहता है वो सरल सादा और गैर अलंकृत रखा गया है, उसके आ, मतलब उनकी रेखा भी बिल्कुल साथ आ, सरल सी है, जैसे सिंपल डोरिक में थी उस तरह से, ठीक है। तो ये चीज़ थी टस्कन में। आ, और दूसरी चीज़, एक और चीज़ देखेंगे तो ये आप देखें बड़े अच्छे से, मैं आपको दिखाती हूँ। ये है हमारा डोरिक, ठीक है, आप ये देख रहे हैं ये डोरिक है, इसमें आप देखिए ये अलग अलग कैसे रोल्स बने हुए हैं, हम्म, लेकिन ये टस्कन है, ये प्लेन है, आप समझ रहे हैं डिफरेंस इसमें समझ लीजिए, ठीक है। अब ऊपर इसका जो एंटेबलेचर है ये भी बता चुकी हूँ पूरा, ये भी यहाँ पे सिंपल होता है टस्कन में, ओके। सेकेंडली अब हम ये ऐसा कहते थे कि ये जो है इसका एक नीचे अलग से बेस नहीं हुआ करता था डोरिक का, जबकि आयोनिक का होता था, तो डोरिक का नहीं हुआ करता था, लेकिन टस्कन का भी अलग से बेस है। तो एक प्रकार से हम टस्कन को क्या बोलेंगे, वो आयोनिक और डोरिक का भी थोड़ा सा कॉम्बिनेशन है। कैपिटल हटा दें, लेकिन ये देखें तो इसके कारण मैं बोल रही हूँ आपको, ठीक है। अब आते हैं कॉम्पोजिट क्या है, तो जबकि कॉम्पोजिट शैली को की कैपिटल में कॉरिंथिनियन और आयनिक डिज़ाइन का मिश्रण है। इसकी सजावटी उपस्थिति के कारण मिश्रित शैली का उपयोगी विजय मेहराब के लिए किया गया है, ठीक है। ये बहुत कॉरिंथी कॉम्पोजिट बहुत उसमें यूज़ आया गया। क्या है इसमें, ऐसा बोला है कि कॉरिंथीनियन और आयोनिक इन दोनों के मिक्सचर का कैपिटल हमें यहाँ पे देखने को मिलता है कॉम्पोजिट में, ठीक है। एक तो ये हो गया, मतलब आप समझिए जिस तरह से डोरिक में सिंपल कैपिटल था यूनान के समय, उसी प्रकार का सिंपल कैपिटल और सिंपल वाली चीज़ थी वो थी टस्कन, ठीक है। और ये जो था, ये दोनों चीज़ें बहुत डेकोरेटिव थी हमारी, आयोनिक और कॉरिंथिनियन, तो वो चीज़ें हमको कहाँ मिल गई, कॉम्पोजिट में मिल गई। तो ये सिंपल चीज़ थी, बस इन दोनों का मिक्सचर है और इसका एंटेबलेचर भी थोड़ा सा अलग सा डेकोरेटिव था। तो ये चीज़ें हम देखेंगे कि ये एक अलग चीज़ इसमें थी। अब देखते हैं, रोमन ने प्रार्थनाओं के संचालन के लिए मंदिरों में एक बड़े सभा भवन की आवश्यकता महसूस की। ऑडिटोरियम बोलें आप उसको, उसको आप असेंबली हॉल बोलें। अब देखिए, हम, मैंने आपको बता चुकी हूँ अपने लास्ट वीडियो में कि इन लोगों ने क्रिश्चियनिटी को भी फॉलो किया क्राइस्ट पीरियड के आसपास, ठीक है। तो अब वो लोग धर्म फॉलो करने लगे थे, वो लोग साथ में पूजा करते थे, तो बिल्कुल आज जैसे हम देखेंगे ऑडिटोरियम्स की नीड है वैसे उनको भी पड़ी थी। तो उन लोगों ने एक बड़े सभाघर, असेंबली हॉल टाइप्स की चीज़ें आवश्यकता महसूस की। ग्रीक विधियाँ इतने बड़े मंडली हॉल की छत को पकड़ने और समर्थन करने के लिए पर्याप्त नहीं थी। ये बिल्कुल पॉइंट देखें आप, वो अब इतना बड़ा हॉल है तो ऑब्वियसली देखिए दिखता बहुत इजी है, मैं अभी फिर बोल रही हूँ, हम पेंसिल से स्केच कर सकते हैं, लेकिन उस चीज़ को कंस्ट्रक्शन के लिए बहुत सा दिमाग, इंजीनियरिंग उसकी ज़रूरत पड़ती है कि हम कैसे उतनी बड़ी रूफ को, इतनी बड़ी रूफ को, उतनी बड़ी छत को कैसे नीचे का सपोर्ट दें। हम्म? जिस तरह से आप देखेंगे हमारे घरों में भी छत बनती है तो उसमें कितनी मेहनत लगती है और कितने सारा एक स्किल्स लगता है। तो वही चीज़ें थी कि जो Greek, according to Greek architecture था, उस प्रकार से चीज़ें यहाँ पे संभालने लायक नहीं हो रही थी। तो इसलिए रोमन वास्तुकारों ने निर्माण के लिए मेहराब की एक अभिनव पद्धति का उपयोग किया। ग्रीक में ये सब नहीं था, ग्रीक में एकदम सिंपल रूफ थी, लेकिन रोमन में क्या हो गया था, रोमन में मेहराब जो आर्क्स बोलते हैं उसकी पद्धति का प्रयोग इनने किया। इस तरह के मेहराब ट्रंक के आकार की एक विशिष्ट विधि का उपयोग किया गया था। पत्थरों के आकार के पत्थरों को इस तरह से व्यवस्थित किया गया था कि मेहराब गठन को किसी भी समर्थन की आवश्यकता नहीं थी। ठीक है, देखिए अब मैं बताऊंगी इसको, एक मिनट आगे देखूं इसका ये है क्या नहीं है। आ, अच्छा एक था मेरे बुक में मैंने देखा था, आ, क्या करते हैं मैं आपको ऐसे ही समझा देती हूँ। ये अलग अलग शेप्स के पत्थर लेते हैं, हम्म ऐसे छोटे छोटे पत्थर आपको ही पता है ईंट हैं, हम जिस चीज़ों से भी निर्माण करते हैं। तो उन लोगों ने क्या किया था, उन लोग की क्या स्पेशलिटी थी, उन लोगों ने उस जो स्टोन्स हैं उनको ही इतने व्यवस्थित ढंग से कट किया, मतलब एक एक, तो उससे उनने एक ये पूरी, हम मैं बोलूँगी ये आर्क ऐसे तरीके से बनाई इस तरह से, ठीक है। सॉरी उसके ऊपर जा रहा है, लेकिन इस तरह की जो आर्क होती है वो इजी नहीं है, आप खुद सोचें एक एक पत्थर को जोड़ के, लेकिन उन्होंने कट ही इस तरह से किया ताकि उनको कोई सपोर्ट की ज़रूरत भी नहीं पड़ी। हम्म।
और एक घुमावदार अर्धगोलाकार रूप में परिणाम होगा। मतलब वो पत्थरों को जोड़ जोड़ के इस तरह की मेहराब उनने बनाई। एक बार जब मेहराब के दोनों किनारों पर इस तरह का एक फॉर्म बनाया जाता तो अंततः केंद्र में शीर्ष पर दो झुके हुए पत्थर रूपों के बीच एक पत्थर फिट किया जाता था, जिसको की स्टोन कहते थे। अब आप समझें, वैसे एक दोस्तों ये चीज़ भी है, जैसे अब आपको मैं इसके ऊपर ही लेती हूँ, ये है हमारी आर्क, इस तरह की आर्क उनने उनको बनानी है। तो उसके लिए एक ये वुडन हेल्प से भी वो लोग करते थे, मतलब यहाँ पे ये ऐसा आ, कुछ वुड का लगा देते थे जिससे उसको सपोर्ट मिल जाए, और जब ये बन जाता था तो वो उसको हटा लेते थे। ये तो एक प्रोसेस था उनका, लेकिन इसमें क्या बोल रहे हैं, ये जो की स्टोन क्या होता है ये बता रही हूँ कि जैसे मान लीजिए ये पत्थर लगाया इनने, ऐसे करके लगाए, कुछ ऐसे कुछ अलग से कटा हुआ है, कुछ सीधा कटा हुआ है, उस प्रकार से जो उनको मतलब सूटेबल लग रहा था राउंड करने से, उस हिसाब से शेप्स इनने किए। तो एट द एंड वो लोग क्या करते थे, जब यहाँ पे उनको ये मान लीजिए इधर पत्थर लगाए, इधर पत्थर, इस साइड लगाए, इस साइड लगाए, ठीक है, एट द एंड जो बीच की चीज़ बचती थी जिसमें एक तरह से पूरा इसका सेंटर था, ये वाला जो स्टोन है वो, वो आखिरी में लगाते थे और जिसको क्या कहते थे, की स्टोन कहते थे। की स्टोन मतलब कि वो प्रॉपर जो शेप जितना बचा होता था उस हिसाब से कट करके वो उसको करते थे। तो ये वाला जो बीच की हिस्सा रहता था ये की स्टोन है। इसका मेरे को फ़ोटो मतलब मैं भूल चुकी हूँ लगाना, लेकिन फिर भी आई होप आपको वो समझ आ गया होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों देखिए, इस प्रकार से हम देखेंगे कि ये आर्क बन जाती थी। अब आप बोलेंगे ये दो प्रकार की क्यों है, तो उसको भी देख लेते हैं। पत्थरों या ईंटों की धनुषाकार छत छत को मेहराब कहा जाता है, ठीक है, नो डाउट इसमें। यदि मेहराब केवल एक तरफ तक बढ़ाया जाता है तो यह सुरंग की तरह दिखाई देता है, इसे बैरल वॉल्ट और वेगन वॉल्ट कहते हैं। दोस्तों मुझे इसका hindi वर्ड नहीं मिल पाया था। वॉल्ट मतलब भी सुरंग ही होती है, मीन्स आर्क ही होती है, उन्हीं को वॉल्ट कहते हैं। आर्क समझ रहे हैं ना आप, इन्हीं को कहते हैं। तो इसको बैरल वॉल्ट और वैगन वॉल्ट क्या होता है, जब हम ये मेहराब को, ये वाली जो आर्क है उसको एक ही तरफ में बढ़ा रहे हैं तो ये एक तरह से इसे सुरंग जैसी हो जाती है, तो इसको क्या कहते हैं हम, बैरल वॉल्ट और वैगन वॉल्ट कहते हैं, ठीक है। लेकिन ये इसी बैरल वॉल्ट की खामियों को दूर करने के लिए रोमन आर्किटेक्चर विशेषज्ञों ने क्रॉस वॉल्ट विकसित किया। इसमें क्या था, ये देखिए, ये इस तरह से ये सब तरफ से एक्सटेंड हो रहा था, तो ये वाली चीज़ जो होती है ये क्रॉस वॉल्ट कहते हैं और ये वाली चीज़ को वैगन वॉल्ट या बैरल वॉल्ट कहते हैं। तो इस तरह की दो आर्क की जो मेहराब की एक विशेषताएं हैं। आप देखिए दो प्रकार के होते हैं वो, इसलिए मैं आपको ये बताने वाली हूँ बस, ठीक है। तो ये तो हमारे हो गए मेहराब, हमने मेहराब देख लिए, हमने पिलर्स देख लिए, ये रोमन में क्या डिफरेंस है। अब टेम्पल्स का देख लेते हैं थोड़ा। रोम साम्राज्य में गोल और चौकोर दोनों आकार के मंदिर बने हैं, ठीक है। दो शेप क्या है इसका, गोल और चौकोर। अंकारा में ऑगस्टस का, पारगनन में ट्राजन का, सीरिया में एफ्रोडिटी का, पलमीरा में बेल का, आर्टेमीज में आर्टेमीज जो में सेंचुरी है, और गोरासा में ज्यूस का तथा बक में बल का मंदिर यहाँ पे आ, मतलब प्रसिद्ध निर्माण है, ठीक है। मंदिर का तलघर चौड़े चरणों से बना था, ठीक है। ग्रीक मंदिर के विपरीत गर्भगृह सकरा और छोटा था, मतलब जितना ग्रीक में था, ग्रीक में हमने पूरा, मैं आपको सेंचुरी वो बता चुकी हूँ सेंक्ट्रम किस तरह का उसका डिज़ाइन था, तो वैसा ही रोम में क्या था, थोड़ा सा छोटा था, सकरा था। इसे ज़्यादातर तीन भागों में विभाजित किया गया था। मंदिर के मोर्चे पर खंभों के साथ एक बड़ा बरामदा था, ठीक है, कॉरिडोर। इसके बजाय इसमें खंभे थे जो आंशिक रूप से दीवारों में छिपे हुए थे, मींस वो ओवरऑल नहीं दिखते थे, वो कुछ दीवारों के पीछे हाइड थे, मतलब पार्शियली दिख रहे थे और पार्शियली हाइड थे, आंशिक रूप से बाहर दिखाई दे रहे थे। तो ये इस प्रकार से temple स्टाइल था इनका। या देखें ये भी कोई सा temple है, हम देखते हैं क्या है। रोमन मंदिरों में यूनानियों की परिधीय शैली का भ्रम है। मीन्स जो उनका सरकमफ्रेंस वाली, मतलब बोलूँगी मैं उनकी जो पेरिफेरल स्टाइल था, मैं आपको बताया है, जब मोर देन फोर ये पिलर्स होते थे, ये स्टाइल उनका पेरिफेरल होता था और आगे पीछे रहता था एम्फी पेरिफेरल, ये बताया था आपको। तो सॉरी, शैली का शैली का भ्रम है। इस शैली को स्यूडो पेरिफेरल के रूप में यहाँ पे जाना जाता है। कहाँ पे? रोमन में। रोमन में इसको क्या बोलते हैं? स्यूडो पेरिफेरल। ये इनका temple स्टाइल था। ये थोड़ा सा ऊपर जाके आप देखें और इस तरह से यही इनके पिलर्स पे खड़े हुए थे। इसमें पिलर्स कौन से थे? टस्कन हो चाहे कॉम्पोजिट हो, इस तरह के थे। ये कौन सा temple है? The temple of Fortuna Viril, इसका फाइन एग्जाम्पल है स्यूडो पेरिफेरल का, ठीक है। अब ये एक आध temple देखते हैं इनका आर्किटेक्चर। तो सबसे पहला बहुत इंपॉर्टेंट पैंथेनॉन्स temple, फिर से याद दिला दूं, ये पैंथेनॉन है और पैर्थेनॉन हम आप यूनान में पढ़ चुके हैं, तो दोनों में कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा। पैर्थेनॉन अलग है और पैंथेनॉन अलग है, ठीक है। पैंथेनॉन रोम में है, पैर्थेनॉन ग्रीक में है। तो यही सब थोड़ा सा कंफ्यूजन है जो आपको देखने थोड़ा सा दूर करना पड़ेगा। तो ये आपका जो है ये पैंथेनॉन temple है। कहाँ पे है ये? तो रीजन Region region nine Circus Flaminius इसमें है, मतलब वो वही रोम का ही एरिया है। एक सौ तेरह से 125 ईसा में बना था। किसने बनाया था? ट्राजाह ने बनाया था, ट्रोजन ने, सॉरी। यह आज भी अच्छी स्थिति में है, मतलब ये आप फोटो देख सकते हैं, लोग आज भी यहाँ पे विजिट करते हैं, इस इस प्रकार की स्थिति में है। इसका निर्माण समाज है, सम्राट हेड्रियन के शासनकाल में पूरा हुआ। ठीक है, ट्रोजन ट्रोजन ने किया, इनके लिए किया था हेड्रियन के लिए, और हेड्रियन मतलब जो राजा थे उनके शासनकाल में ये हुआ था पैंथेनॉन टेम्पल्स। ठीक है, इसकी अनूठी विशेषता बड़ी गोलाकार गुंबद है। आप ये बहुत अच्छे से देख सकते हैं दोस्तों, ये आप देख रहे हैं यहाँ पे इसका जो पेडिमेंट शीर्षाग्र ये आगे से दिख रहा है, दिख रहा है आपको, लेकिन इसके पीछे ये बहुत बड़ा सा गुंबद है। हम्म, और ये अलग है, ये वाला जो गुंबद है ना ऊपर से डोम स्टाइल दिखता है। आप चाहें तो नेट पे एक बार सर्च कीजिएगा, आपको उनका स्टाइल समझ आएगा। ठीक है, तो ये उनका सबसे बड़ी चीज़ क्या है, गोल सर्कुलर डोम है, ये गोल गोलर गुंबद है। आ, मंदिर को घुमावदार भीतरी दीवार संगमरमर से ढकी हुई है मंदिर। ठीक है, जिनमें से सात गहरी गुप्त स्थान खुदी हुई है। मंदिर में पवित्र और शांतिपूर्ण आभा और गुंबद में परिपत्र छिद्र के माध्यम से आने वाली रोशनी भवन के विशाल स्थान में खुशी की शुरुआत है। ये आप समझें कि वो डोम है, लेकिन यहाँ पे एक वॉल्ट है, मतलब एक छेद बना हुआ है, जिससे जो है जिससे जो है इसकी लाइट यहाँ पे हमारे अंदर एंटर हो जाती है उस प्लेस के। तो ये वाला जो है ये उसका एक कैरेक्टरिस्टिक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये चीज़ें आज तक नहीं हुई थी, ग्रीक में, यूनान में ये चीज़ नहीं हुई थी, रोम में इस प्रकार के मंदिर दोस्तों बनने लगे। और temple देखते हैं तो temple ऑफ बच्चूस, बैलबक, मतलब बैलबक का मंदिर भी कहते हैं उसको, और बच्चूस का भी कहते हैं, है ना। तो ये कहाँ पे है, बैलबक एक एरिया है, उसका मंदिर है, वहाँ पे है। एक सौ वन थर्टी एट से वन सिक्सटी वन ए डी के बीच में बना था। ठीक है, सेवन फिफ्टी टन तक की भारी भारी शिलाओं का उपयोग किया गया है। मंदिर की प्रतिमा के शरीर का निचला भाग सात ग्रहों की आकृतियों से युक्त था। सभा मंडप तथा शिखर आदि पूर्वी परंपरा में मध्यकालीन हिंदू मंदिरों की भांति थे। ठीक है, बाहर एक छोटा मंदिर, मतलब इसके आसपास ही एक छोटा मंदिर अतरगतिज वीनस का था। एथेथरोइस ईश्वर वसंत की देवी के छोटे-छोटे मंदिर भी इसके आसपास की उसमें थे। ठीक है, तो ये तो था हमारा बचूस का मंदिर। ये एक और है नाइफिम, नाइफिम्स। नाइफ्यूम्स बहुत अच्छा मंदिर है, मतलब उसको कहते हैं अप्सरा का मंदिर, नाइम्स का जो अप्सरा होती है उनका मंदिर। कहाँ पे है ये? तो जैरिश जॉर्डन, ये इसका लोकेशन है। 198 ईसा ईसा में बना है ये। इनमें स्तंभ मंडपों के बीच अर्धवृत्ताकार मतलब सेमी सर्कुलर अथवा बहुकोणीय मतलब मल्टी कलर्ड कक्ष में अप्सराओं की मूर्ति रखी गई है। बाकी ज़्यादा कुछ ऐसा डिस्क्रिप्शन है नहीं, वो तो यहाँ का वन ऑफ द आर्किटेक्चर है, वास्तु कला है, तो इसलिए मैं आपको ये बताई हूँ। ठीक है, अब देखते हैं courts, है ना, बहुत सारी चीज़ें बनी है वास्तुकला में, इनने बहुत सारी चीज़ें अलग अलग बनाई हैं। तो अब देखते हैं courts में क्या है। रोमन लोगों ने सार्वजनिक बैठक के लिए भव्य और विशाल इमारतें बनाई, मैं आपको बता चुकी हूँ, ऑडिटोरियम, असेंबली हॉल्स, ये सब भी बनाया। ऐसे ही कोर्ट भी। इस संरचना को बेसिलिका कहा जाता है। बेसिलिका एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म, आप नहीं भूलिएगा, ये रोमन साम्राज्य से शुरू हुई थी, इसको बेसिलिका कहा जाता है। इनने इसके निर्माण भी शुरू किए। बेसिलिका की, बेसिलिका बहुत सारा आएगा कि क्या है वो, तो वो एक कोर्ट टाइप होता है, लेकिन असेंबली हॉल है, मीन्स हम वहाँ पे मतलब असेंबली वगैरह ये सब होती है, तो हम इस तरह से बोलेंगे, इस तरह की जो बड़ी संरचना है उसको बेसिलिका कहा जाता है। बेसिलिका की योजना आयताकार थी, हम्म, रेक्टेंगुलर मतलब इसमें दोनों तरफ खंभे थे। इस तरह के निर्माण के कारण मंदिर के केंद्र में नेव नामक एक लंबी मंडली हॉल बनाया गया था। नेव, एन ए वी ई, ये रहा नेव। नेव मतलब वही, मतलब अब हम देखते थे टेम्पल्स में भी इसकी ज़रूरत आवश्यकता होने लगी, तो उस प्रकार से नेव बेसिलिका को ही देख के उससे इंस्पायर होके इस तरह का एक बड़ा रेक्टेंगुलर हॉल मंदिरों में भी बनाया जाने लग गया था, जिनके माध्यम से हॉल में प्रवेश गिरता गिरता था। प्रवेश द्वार के विपरीत छोर पर अर्धगोलाकार अवकाश जैसी तिजोरी थी। ठीक है, तो ये कोर्ट का देखें। अब शुरुआत में बेसिलिका की छतें लकड़ी की हुआ करती थी। कुछ फेमस बेसिलिका है उसके बारे में हम देखते हैं। तो पहले जो है लकड़ी की बेसिलिका हो, उसकी छत जो रूफ है वो लकड़ी की हुआ करती थी। जूलिया लकड़ी, जूलिया लकड़ी की छत से, सॉरी बेसिलिका जूलिया लकड़ी की छत से आग लगने के कारण नष्ट होने के लिए प्रसिद्ध है। मीन्स कौन सी बेसिलिका है जो लकड़ी, उसकी छत, इसकी जो छत है वो लकड़ी की थी। ठीक है, बेसिलिका जूलिया की छत लकड़ी की थी और ये देखिए, ये आपको दिख रहा है, ये बेसिलिका जूलिया ही है, उसकी छत लकड़ी की थी तो इसलिए वो नष्ट हो गई थी, ये डिस्ट्रक्टेड है, है ना, ये वाला जो है डिस्ट्रक्टेड है, वो नष्ट हो गई थी, जल गई थी पूरा। ठीक है, लेकिन बेसिलिका कॉन्स्टेंटाइन जो ये है, ये रहा, ये बेसिलिका कॉन्स्टेंटाइन है, ये पहली ऐसी बेसिका बेसिलिका है जिसने फायर प्रूफ रूफ बनी थी। ठीक है, फायर प्रूफ जस्टिस हाउस है जो उसके बाद बनाया गया था। ठीक है, अब स्नानाघर बाथ हाउस देखते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, thaermae भी कहते हैं। अच्छी जीवन शैली और रोमन के लौकिक जीवन के प्यार का प्रतीक है उनके द्वारा निर्मित स्नान गृह। मीन्स अब वो लोग एक कंफर्ट भरी लाइफ जीने लग गए थे। राजा महाराजा हों चाहे बड़े रिच रिच स्टेटस वाले हों, वो लोग अपने लाइफ में, जैसे अपने उनके लाइफ में टेम्पल्स, courts, बेसिलिकाज, ये सब वो लोग कंस्ट्रक्ट करने लग गए थे। नो डाउट वो एक तरह से सोशल लाइफ जीने लग गए थे, हम ये समझेंगे। ये सब एक्सपेक्टेशंस है, इतना कुछ हमने हिस्ट्री को देख के इसको पता लगा है कि ऐसा ऐसा होने लग गया था। तो उसी प्रकार से एक ये बाथ हाउसेज अब शुरू होने लगे। जैसा कि हमने आप इंडिया उसमें देखा हो तो आपने मोहनजोदड़ो, हड़प्पन में स्नानघर जिस तरह से देखे थे वो राजा रानियों के हुआ करते थे, वैसे ही इस प्रकार से जो है स्नानघर यहाँ पे बनाते थे वो लोग। इस भवनों में नहाने के साथ साथ एक्सरसाइज करने की भी सुविधा थी। थीबस हाउस में कई विश्राम कक्ष बने, मीन्स सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ बात पुल ही है, आसपास उनके एक्सरसाइज करने की चीज़ और हम बोलेंगे कि सॉरी रिलैक्स करने के लिए अलग अलग रूम्स बने गए थे, उस प्रकार से चीज़ें भी थी। स्नान गृह के तीन भाग थे, कैसे स्विमिंग पूल, आराम करने का और बातचीत करने और विश्राम गृह और गर्म पानी के साथ बाथरूम वाली चीज़, ये इस तरह के यहाँ का इनका डिवीज़न इनने किया था। ठीक है, सम्राट काराकाला और डायोक्लेटियन का स्नान गृह सबसे अच्छा उदाहरण है। ठीक है, आप ये देखें काराकाला का thaermae ये वाला और डायोक्लेटियन का thaermae ये वाली चीज़ जो है ये भी इस समय का एक बहुत इम्पॉर्टेंट मैं कहूँगी आर्किटेक्चर था। अब ये आते हैं थिएटर्स पे। थिएटर्स आपको पता है ग्रीक में भी हुए थे, लेकिन अब ग्रीक और रोम में क्या अंतर है वो अब देखेंगे। यह यूनानी थे जिन्होंने theatre का निर्माण शुरू किया था। मैंने बताया था ऊपर हाइट पे करके और इस तरह का theatre, मतलब ऐसा हिल्स पे जाके theatre बना था, वो याद होगा आपको। तो यूनानी ने तो ये किया था, लेकिन रोमन ने इस वास्तुकला को और आगे बढ़ाया और इसे विकसित किया। रोमन theatre का डिज़ाइन ग्रीक जैसा था, लेकिन ग्रीक की तरह नहीं। कैसे? theatre बनाने के लिए पहाड़ी को खोदकर रोमन ने उन्हें खुले में खड़ा किया था। मीन्स जो हाइट पे था वो चीज़ नहीं करके रोमन ने उनको एक ओपन स्पेस पे खड़ा किया था। ठीक है, हाँ हाँ, ओपन स्पेस पे सी सी रोमन ने उन्हें खुले और खड़े किया था। वे चट्टानों, सीढ़ियों और आसपास की दीवारों की ऊंची सीटों के बैठने की व्यवस्था के साथ theatre का निर्माण किया था। मीन्स उन्हें ओपन एरिया में किया, उसके बाद उन्हें जैसे नॉर्मल हमारा theatre डिज़ाइन होता है उस प्रकार से डिज़ाइन किया था कि बैठने की व्यवस्था उन्हें ऊपर करी और जो हमारा जो मेन परफॉर्मेंस सेंटर है, ऑडिटो वो स्टेज है, वो उन्हें ओपन स्पेस पे रखा। ग्रीक सिनेमा सिनेमाघरों में ऑर्केस्ट्रा के लिए स्पेस डिज़ाइन रोमन के मामले में असुरक्षित था, सम्मानजनक था। मीन्स जो ऑर्केस्ट्रा है उनके लिए बहुत रिस्पेक्टफुल था। मीन्स सब आपको ही सेंटर ऑफ अट्रैक्शन दे रहे हैं, वो चीज़ें ग्रीक में कम थी।
व्यक्तित्व के दर्शकों की मंजिल का एक हिस्सा बन गया। मार्सेलो theatre इसका उत्कृष्ट एग्जाम्पल है, ये वाला मार्सेल्यूस theatre है ये, ये उसका बहुत उत्कृष्ट एग्जाम्पल है। बाहर से ये दिख रहा है, आपको दिख रहा है ये पूरा, ये चीज़ इतना इसका वो बना गया और बीच में ये theatre है, ओपन स्पेस, वहाँ पे जो है अपना काम उधर होता था। The Greek built semi circular theatre, वो तो उस प्रकार से theatre था, लेकिन एक और उन्हें theatre बनाया semi circular. The Roman architects join two semi circular theatre, मतलब दो सेमी सर्कुलर theatre को उन्होंने ज्वाइन किया एंड बिल्ट अ सर्कुलर और ओवल शेप प्रेमिसेस, मीन्स उनने ऐसा गोल ओवल शेप प्रेमिसेस ड्रॉ किया, ठीक है, जिसको क्या कहते हैं, एम्फी theatre के रूप में जाना जाता है। वो जो था एक प्रकार से ऐसा एक, वो तो आपका हो गया था अपना theatre नॉर्मली, लेकिन जब हमने इनको दो सेमी सर्कुलर को जोड़ के इस तरह से गोल स्टेडियम टाइप बनाया तो वो हो गया आपका एम्फी theatre. देख रहे हैं आप ये कैसे इसकी सिटिंग अरेंजमेंट एंड ऑल, ये सब चीज़ें उसमें है। केंद्र के एक चयन में सिटिंग और निचले भाग की पंक्तियों के साथ एक सभागृह स्थान का बहुत ही परिचित है। वास्तुकला में फंसी संरचना और मेहराब के संयोजन का उपयोग एक रोमन विशेषता है जो इस मामले में भी देखा जाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा था ग्रीक। अब हम एक और चीज़ आती है हमारी, जो मैंने बोला था कि मेहराब के नाम से ही जाना जाता है। बहुत बड़ा है इसका आर्किटेक्चर और बहुत अलग अलग डिज़ाइन का है, इंटरेस्टिंग भी लगता है अगर आप जान, जानेंगे तो। तो ये एक और चीज़ आती है हमारी, क्या है, ट्रायम्फल आर्क्स, विजय स्मारक। मीन्स कोई भी राजा जीतता था तो वो अपनी ऐसी एक ट्रायम्फल आर्क विजय स्मारक बना देते थे। सम्राट ऑगस्टस ने रोम में अपनी जीत के निशान के रूप में किया था ये, और अन्य प्रांतों सत्रह विजय मेहराबों को खड़ा किया गया था है। मेहराब जो एक प्रवेश द्वार की तरह दिखते थे, मीन्स कैसा दिख रहा है, देख एकदम इंडिया गेट स्टाइल, और वो एक एंट्रेंस जैसे, तो एक एंट्रेंस है, लेकिन ये लोग ये इस जगह पे वो खड़ा कर देते थे जो इनकी विजय स्मारक दिखता था। ठीक है, या दो या चार बाहरी दीवारें हैं, या एक मेहराब में एक या तीन धनुषाकार एंट्रीज हैं, या तो एक होंगी या तो तीन होंगी। इन बाहरी दीवारों के सामने उनके साथ जुड़े हुए समग्र सम्मिश्रण वाले स्तंभ हैं। ये स्तंभ दिख रहा है, इसको मोस्टली ये कॉम्पोजिट फॉर्म उसमें ही रहते थे। के स्तंभ के ऊपर के हिस्से में एक अटारी बुद्धि राहत से सजाया गया है। दैट मीन्स रिलीफ्स जो हैं एक वो डेकोरेट यहाँ पे ऊपर इधर किए गए हैं। तो ये विजय स्मारक थी। ये देखिए दो बहुत फेमस, एक तो ये टीटस की है, 82 एडी में बना था। देखिए आप ये वाला टिटस, इसका सॉरी टीटस है ये, इसका एक ही गेट है। हम्म ये देखिए आप, ये पूरा इसका ये पिलर्स भी देख सकते हैं कैसे कॉम्पोजिट फॉर्म में हैं, ऊपर क्या रिलीफ्स हैं, ये चीज़ें जो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। और ये वाला जो है ये कॉन्स्टेंटाइन का आर्क है, ये राजाओं ने मतलब जो बनवाए थे, ये भी 315 ईसा में बना था, इसके तीन वो हैं, ठीक है। लोग इसको आज भी विजिट करने आते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब क्या है देखें तो memorial कॉलम्स, मतलब इसका मैं इंग्लिश वो hindi लिखना भूल गई, स्तंभ कहेंगे, स्तंभ, लेकिन यादगार जो होते हैं वो। मेहराब के अलावा स्मारक स्तंभों को स्तंभित करके राजा ने अपनी जीत को अमर कर दिया। अब देखिए, जीतना हारना चलता था, अपनी जीत को कैसे वो लोग शो करें, तो उसके लिए वो एक memorial columns just like Qutub Minar types, वो सब वो आप देखेंगे, वो उसको आप इंडिया गेट से याद रखें और इसको आप कुतुब मीनार से याद रखें तो आपको याद रहेगा। तो ये वाले जो है इस तरह के स्तंभ वो बना देते थे, लेकिन लेकिन ये एक स्तंभ, आप बोलेंगे कि स्तंभ और पिलर में क्या अंतर है फिर, है ना। आ, पिलर वो तुम आ, क्या बोलते हैं, पिलर तो वो लोग temple के लिए भी एक सपोर्ट के लिए यूज़ करते थे, तो ठीक है एक पिलर खड़ा कर दिया, लेकिन वो एक नॉर्मल पिलर नहीं था। वो स्तंभ में क्या अंतर है मैं यही बता रही हूँ आपको। जो विजय स्तंभ है ये, इसमें क्या अंतर है, ये इस तरह का स्तंभ देखिए बनता था, लेकिन ये सिर्फ एक स्तंभ नहीं था। ट्रोजन का स्तंभ और मार्कस ऑरेलियस का स्तंभ दो प्रसिद्ध स्तंभ हैं। स्तंभों के नीचे से ऊपर तक कम राहत वाले बैंड के साथ रोल किया गया है। इन राहत में बहुत सारे युद्ध के दृश्य चित्रित हैं। आप इसका क्रॉस सेक्शन देखिए, ये देखिए, ये फोटोज़ मैंने लगाई इसलिए, ये सिर्फ पिलर्स नहीं है, इसमें एक एक कितने फिगर्स हैं। ये देखिए, ये पूरा ऊपर तक, तो इतना सुंदर काम, मतलब मेरे हिसाब से तो लगता है कि इस पूरे कॉलम में उनका जो विजय जिसमें वो जीत किए, विक्ट्री हुआ है, उसका पूरा युद्ध की कहानी ही वो लोग बता देते होंगे। देखिए कितना उसका सब्जेक्ट है और कितना प्यारा काम है। तो ये चीज़ें जो है इस तरह के memorial कॉलम्स, हमारी कला कहाँ से चली थी और कहाँ आ गई, एक छोटे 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 ये सब उनने एक इतने से कॉलम में बना दिया और कितने बड़ा है देखिए, ऊपर तक पूरा यही काम हो गया। तो ये था एक memorial column. वर्ष 114 ईसा में बनाया गया ट्रोजन स्तंभ टस्कन डोरिस शैली में था, मीन्स उसका जो फॉर्म ऑर्डर था वो ये था, टस्कन ऑर्डर। स्तंभ ट्रोजन के मकबरे पर खड़ा है, मतलब जो ट्रोजन का टॉम्ब है उस पे खड़ा है वो, है ना, उसके ऊपर उनकी एज अ विक्ट्री शो किया गया है। इसमें दरवाजे हैं, स्तंभ के माध्यम से सीढ़ी है। यह स्तंभ एक बार शीर्ष पर ट्रोजन की प्रतिमा को सुशोभित करता है जो अब नष्ट हो चुकी है। ये देखिए आप, ये वाला जो टॉम्ब है इसमें भी इस प्रकार के रिलीफ्स ये बने हुए हैं, ठीक है, कितना सुंदर है। आप उसका फिगर कॉम्पोजिशंस देखें और सब कुछ देखें, कितना प्यारा है। तो ये सब चीज़ें उस कॉलम से बनी गई है और ऊपर कहते हैं कि ट्रोजन की प्रतिमा खड़ी गई है जो कि अब नष्ट हो चुकी है, मतलब ज़्यादा कुछ ढंग से बची नहीं है। तो ये वाला भी एक कॉलम इंपॉर्टेंट है। कौन सा है ये?
में बनाया गया ट्रोजन स्तंभ है, ठीक है। रोमन ने भी रथ दौड़ के लिए, मतलब और कुछ आर्किटेक्चर भी हैं, तो रथ दौड़ के लिए उनने मैदान बनाया था। इन दौड़ क्षेत्रों का आकार अंडा आकार होता था, theatre की तरह ही आप देख रहे हैं। चारों ओर बैठने की व्यवस्था, ये सब, ये स्टेडियम हो गया एक तरह से। इस तरह का प्रसिद्ध ये क्या है, सर्कल मैक्सिमस एरिया, ये वाला है जो वो इम्पोर्टेंट है। और क्या है अब देखें तो रोमन ने अमीरों के लिए विशाल और विशाल महलों का निर्माण किया, जो वास्तुकला की दृष्टि से भी उल्लेखनीय है। शहर में इस तरह के निवास को बीला अर्बाना कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है, विला अर्बाना। एम्परर नेरो का डोमस औरिया इसका प्रसिद्ध उदाहरण है। ये वाली जो चीज़ है, ये इन लोग अमीरों के लिए ये लोग निवास स्थान ऐसे बनाने लग गए, तो ये उनका एक यादगार काम है। एक बहुत कितना सुंदर देखते से ही एक और काम है, रोमन भी महान इंजीनियर थे, क्योंकि उन्हें इंजीनियरिंग क्षेत्र में बहुत अधिक योगदान दिया। उनका एक बहुत उपयुक्त उदाहरण है, आ, क्या है ये, पॉन्डू गॉड, सदन दक्षिणी फ्रांस में है, नीम्स में पॉन्डू गॉड। ये क्या है, ये पानी के ऊपर इस प्रकार से पुल बने गए, बहुत अनेकों पुल बनाए इन लोगों ने, पर पॉन्डू गॉड आप याद रखना रोमन रोमन शासन में ये बना गया है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वास्तुकला। वास्तुकला को मैं मूर्तिकला और चित्रकला से इसलिए नहीं जोड़ रही हूँ क्योंकि वो बहुत सारी चीज़ें आपको पढ़नी है, क्या क्या बनाया उनने बहुत अच्छे से, तो इसको आप बिल्कुल अच्छे से पढ़ना। साथ ही साथ जो मेरे फ्रेंड्स हैं उन लोगों ने आ, hindi में भी मैंने अभी अपना लास्ट वीडियो दिया है आपको बुक्स के लिए, लेकिन कुछ बुक्स आप लोग चाह रहे हैं कि hindi में भी होनी चाहिए, आ, मेरे पास कम थी, तो मैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में hindi की बुक्स का भी याद रखिएगा, नेक्स्ट वीडियो में के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में hindi की बुक्स का भी नाम विथ राइटर्स पता करके आपके लिए डाल दूँगी। और बिल्कुल पढ़ते रहें, इसी तरह पढ़ते रहें। अगला भाग लेके आएंगे, उसमें हम मूर्तिकला और चित्रकला दोनों डिस्कस करके रोम के टॉपिक को कंप्लीट कर देंगे दोस्तों। अभी के लिए bye bye, all the best. बिल्कुल ऐसे ही पढ़ते रहें और आपके सपोर्ट के लिए thanks. Video कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और एक लाइक वीडियो को ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों, धन्यवाद।